तो चलो, आज के जो लेक्चर्स में हम लोग पढ़ने वाले हैं, वो आज हम लोग को गोल क्या-क्या है, तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे भेपर प्रेसर और उसी के माधि हम से एक हम लोगो स्याइंटिस्ट था, जो स्याइंटिस्ट का नाम था रॉल्स, उन्होंने हम लोगो भेपर प्रेशर के अनुसार कुछ-कुछ नियम दिया था तो वही सब हम लोग उसके लॉग को यहां पर जानेंगे तो सबसे पहले जो हम लोग को मक्सद है वो हम लोग को भेपर प्रेशर को समझना है क्योंकि अभी से जो और चेप्टर शुरू करने जा रहे हैं तो हम लोग को सबसे पहले तो पता होगा कि जैसे हम लोग चेप्टर को classify के थे सबसे पहले हम लोग देखे थे taps of solution taps of solution देखने के बाद जो second में देखे तो वहाँ पी देखे हम लोग concentration terms, concentration terms यहां तक जो कहानी था यह दोनों topics हम लोग को क्या था तो class 11th का ही topic था उसके बाद अभी से जो शुरू करने जा रहे हैं जो हम लोग को होगे vapor pressure इतना पढ़ने के बाद हम लोग पढ़ेंगे qualitative properties तो यहां से जो भी हम topic हम लोग पढ़ेंगे आगे चलके वह सारे terms में हम लोग को किसका यूज होगा vapor pressure का concept हम लोग को यूज होगा तो vapor pressure को बहुत ही अच्छा तरीका से फिल कर लेना पड़ेगा तभी आगे का concept हम लोग अच्छा तरीका से touch कर पढ़ेंगे तो चलो हम लोग को मकसद क्या है हम लोग को vapor pressure आखिर होता क्या है उसके बाद हम लोग जायेँगे रॉलल्स लौब इसनर में तो यह ऐधा अज क्या क्या हम लोग आज देखने वागे अब देख्टे हम लोग बेपर परेसर आखिर हो होता क्या सबसे पहले और विए falou क्या करेंगे तो इसमें कोई भी हम लोग क्या कर रहे हैं लिक्वीड को यहाँ पे हम डाल रहें कि सबसे पहले टो वर्द के बारे में भी समझेस लो एक वर्ड आएगा हम लोग वोलाटburst और दुसरा वर्ट हम लोगों को यूज होगा नन वोलाटायल अब यह दोनों मीनिंग का मतलब आज के बाद समझ लेना यहां पर देखो कहने का मतलब हो यहां पर नमक अगर रख दिया नमक वेगे तो नमक कभी हम लोगो क्या उपर नहीं होगाल और इनलों कित बोलेंगे जिसका हमनों को क्या बनें भेपर बने rare Words रखांगे तो यहां पर बात करेंगे कि भे पर बनेगा वेपर नहीं बने gathering और जिसमें लोग भेपर ननमक बनता हो तो एशनकि निए जन्हेंगे नहीं बनेगा तो यहां बोलेंगे तो यह दो वर्ड का यूज हम लोग बार बर करेंगे तो वहां पर घबराना नहीं कि वोलाटाइल किसको बोल रहे हैं अभी सबसे पहले यहां पर बात करने जा रहे हैं वोलाटाइल को ले करके ही चल रहे हैं क्याची बात करने जा रहे हैं वोलाटाइल अब वोलाटायल कहने का मतलब वैसा सब्स्टांस लेंगे जिसका भेपर बनेगा अब यहां पर मान के चलो हम लोग क्या डाल रहे हैं लिक्वीड रखे हुए क्या राखे हुए इस कंटेनर में लिक्वीड डाले हुए अब यह लिक्वीड जो है वह हम लोग को वोलाटायल nature का है मतलब इसका क्या बनेगा वाश्प बनेगा अभी मानके चलो यहाँ पे हम लोग क्या कर हीट वगरardi हमं क्या क्या कर रहे हैं देना हम चाट कर रहे अब तुम लोझ जान रहे है कि यहां पर जैसे हम लोग यहां फेट देंगे यह थीरे थीरे हम लोग K tekrar इसका भी बनना स्टार्ट होगा अब भी बनना स्टार्ट होगा तो तुम लोगों नहीं पर जबर उतना बनेगा वह किसके दूआर बनेगा जो लीकवीट के उपर सत्ता में जितने भी मोलीकिल्स होते हैं यही मोलीकिल्स का करते हैं उपर हम लोगो ट्रांसफर होते हैं वहां पर क्या बनते हैं हम लोगो भेपर बनते हैं ऐसा नहीं कि नीचे वला जाकर के भेपर बनेगा पहले कोन वला जाकर करेगा उपर वला उसके बाद फिर उपर जाएगा फिर वहां से क्या होते हैं हम लोगो भेपर में ट्रांसफर होता है तो यहां पर जितनी भी अगर volatile nature का अगर हम लोग को liquid है तो यहां पर जितनी भी molecules दिखाई दे रहे हैं उतना सभी क्या करेगा यहां पर हम लोगो भेपर बनाएगा तो यहां पर देख रहे हैं कितना molecule है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ molecule है तो यहां पर भी तुम्हार क्या बनेगा 8 molecule बनेगा 2 3 4 5 6 7 8 समझ मारा 144 यहां पर यहां पर इसाड इस Kaglaala नीचे वाला ऊपर जागा फिर बनेगा तुछ wanna दिरे दिरे यहां पर CO बनने लगेगा यहां पे नीचे क्या है किया है लिक्विड है कि क्या है Г Tenni कि यहां पर किया है लिक्विड है लैकि कुछी तरह का कोई भी मीक्स करेंगे बाद में अभी सिर्फ यहां पर क्या है क्या हम लोगों क्या है लेकर पर फॉम में अब यहां पर रखंगे यहां हम लोगा बदलेगा आप यहां पर जो वैसे भी जांते हैं वेपर बनने के बाद क्या यह बाहर निकल जाता है नहीं निकलेगा वहाँ पर उपर जाल करके थोड़ा सा के लिए वेट करेगा और यह तुरंद वेपर बनने के बाद यहां पर जाने के बाद यहां पर जने के बाद बेपर के रुपे तो रहेगा फिर यह ठंडा होगा ठंडा होने पाद के बाद क्या होचापों फिर वाटर बन जाएगा मतलब यह प्रोसेस हम्रों को क्या होगा ड्रेगुलर चलते रहेगा नीचे से उपर जाएगा उपर से इतना हम लों मान के चलो किसी चीज मान के चलो यहां पर तुम खड़ा हो ठीक है अब उपर से कोई पथल गिर जाता है तुम्हारे उपर तो वहां पर क्या लग रहा है तुम्हारे उपर प्रेसर लग रहा है क्या लग रहा है प्रेसर लग रहा है लगता है उसी तरह से मान के चलो यह लिक बेपर के दुवारा जो लिक्विट के सर्फेस पे बेपर के दुवारा किसके दुवारा बेपर के दुवारा लिक्विट के सर्फेस में जो प्रेसर लगता है वही प्रेसर को हम लोग क्या बोलते हैं बेपर प्रेसर मतलब बेपर प्रेसर का नाम ही हम लोग समाज गया प्रे हो चलता है उसमें अच्छा चलता है एक दोगो से नॉर्मलिग चाहँ करें तो सुबह से साम में देखो के तोँम्हारा यह थोड़ा सा गड़ या लेकिन सब्सक्राइब ढंट को धाका रहें रहuna चाहिए उसमें एक ऊपर confess पमेन फर बेपर से किसमर नोगों को लिघ्विड में डेंद से खेलधा हो जारा कंडेंस होने के बाद हम लोगों क्या हो जारा ली कविड में हो रहा और वही दबाऊ को हम लोग क्या बोलते हैं प्रेसर बोलते हैं तो उसी को मौना कि दुबारा वेपर के दुबारा जब प्रेसर लग रहा तो उसको लोग बोलते हैं वेपर प्रेसर बोलते हैं अब बेपर प्रेसर कब बोलेंगे जैसे कि अभी बोलें कि गिरताँ आप में। प्रेशर लगेगा। तो आकि एक कोन वालब को हम लोग बोलेंगे वेपर प्रेशर वेपर खिए उसके लिए के लिए कंडिटिशन का है कि उसके प्रेशिक पह लिए कंडिशन करक्सी लात्रहिज आशन और ढशनाय 17 plains monsieur सब्सक्राइब उसमें जब दोनों के बीच में कैसा स्टेबलिस हो जब है equilibrium ौँट्री मोडिस हो जा equilibrium का मतलब हमलोग क्या समझ है एतना कि इधार हमलोग को क्या है लिकवीड लिकवीड अर इधार क्या है वेपर है अभी क्या हो रहा है कि लिक्वीट से हम लोग किसमें कनवर्ट हो रहा है वेपर में तो यहां पर पता चला कि जितना स्पीड में तुम्हारा लिक्वीट से भेपर में बदलेगा उतना ही स्पीड में क्या होता हो वेपर से लिक्वीड में कनवर्ट होता हो ता अगर यह दोन लिवीड रखे लिक बीड रखने के बाद हमलों किससे होगाonce हुझा च्छों कि हम लोग यहां पर क्लोई कंटीनर कर दिये तो यहां पर लोग को क्या होगए जैसे अब सैसे लिकूइड बदले LISA के बाद कूस समय बाद उस समय का हम लोग pressure को vapor pressure बोलेंगे जब हम लोग liquid से vapor में बदल रहा हो और vapor से liquid में बदल रहा हो तो जितना speed से जितना यह Convert होता हो इतना Convert होता हो मान के चलो उपर जा रहा है तुम्हारा 4 मोलेक्यूल तो 4 मोलेक्यूल निचे भी आना चाहिए तो उस तरह का जब हम लोग equilibrium दोनों में establish हो जाता है तो उस condition पे तुम्हारा यहाँ पे जो भी pressure लगेगा उस pressure को हम लोग क्या बोलते हैं भेपर pressure बोलते हैं तो यहाँ पे हम लोग directly क्या बोलेंगे कि जो भेपर के दुवारा pressure लगेगा किसमें liquid के surface पे कब जब दोनों में क्या हो जाए equilibrium establish हो जाए तो उस समय का pressure को हम लोग क्या बोलते हैं भेपर pressure बोलते हैं क्या कहानी यहाँ पर समझ में आ गया तो चलो उसी का हम लोग theory यहाँ पर लिखेंगे तो देखो भेपर pressure का definition हम लोग क्या बोलेंगे the pressure exerted by भेपर on the surface of liquid at equilibrium is called भेपर pressure हम लोग अभी वही चीज़ बात कर रहे थे कि जितना हम लोग को भेपर से लिक्विड में और लिक्विड से किसमें बदल रहा था भेपर में जब दोनों के बीच में equilibrium हो जाए कहने का मतलब जितना लिक्विड से का बन रहा था भेपर में फिर देख रहा था भेपर से लिक्विड भी तो बन रहा था तो अगर दोनों का जो rate हो गया मतलब process जो हो गया जित लिक्विड से भेपर में जाना और भेपर से लिक्विड जाना तो दोनों के अगर speed same हो जाता है तो उसी स लिखा हुआ तब प्रेशर एग्सर ज्ट रॉंठं में लगा जाता है तब उसी को क्या बोलते हैं लिखे ऐजह में लिखा गया था उसके बाद यहां पर हम लोग को कुछ अस्ट्रक्ट्रस बना करके थोड़ा सा बता देना है ताके थोड़ा इंप्रेशन बढ़े है इससे उपर वला क्या बता रहा है भेपर को बता रहा है नीचे वला हम लोग को केस का बता रहा है लिक्वीड को बता रहा है अब ये दोनों के बीच में हम लोग को क्या हो जाए इक्वेलिबरियम वह जते हैं हम लोग इस तरह से देते एंधिक है इसका मतलब तो यहां पर लिखा जाता है रेट आफ यहां पर डिखा जाता है रेट आफ है कि एवैपोरेशन इछ एक डिख वर स्टो कि रेट कंडे में लेख लेकोड रहा चाहिए उतना ही रेट तुम्हारा युक्न बदल को tu तुम्हारा equilibrium का condition बताता है ठीक है तो यहां पर directly उसको और अच्छा से एक लिखना चाहो यहां पर लिख सकते हो क्या लिखोगे जो liquid है यहां से जो बदल रहा है किसमें भेपर में और भेपर से किसमें convert हो रहा है लिक्विड में तो यह दोनों के बीच में क्या हो जाता है equilibrium established हो जाता है बस हो गया किसी को हम लोग क्या बोलते हैं भेपर प्रेसर कहानी फिर से बता रहे हैं भेपर प्रेसर कुछ नहीं होता है यह एक तरह से प्रेसर होता है सबसे पहले इतना कहानी जानना पड़ेगा कि तुम्हारे लिक्विड से किसमें convert होता है भेपर में होता है जो कि दिन चर्या में डेली देखते हो खान बनाते हो देली देखतो जब भी पानी करम करते हो वही होता है फिर वहां पर देखता है कि जो ग्विलिब्रीयम इंक अगर फिल नहीं करता है तो इसे जपना तुम उठावगे तो इसे पानी गिरने लगता है वह पानी आया कहाँ से तो है तो इसी चलते हम लोग बोलते हैं वो दोनों के बीच में जब equilibrium establish हो जागा मतलब जितना molecule उपर जागा उतना ही molecule नीचे आएगा तो उस समय के हम लोग condition को बोलते हैं equilibrium कहने का मतलब rate of evaporation और rate of condensation दोनों अगर equal हो जाता है कहने का मतलब जितना speed से तुम्हारा liquid से भेपर में बदलेगा और जितना speed से तुम्हारा भेपर से लिक्विड में बदलेगा वह दोनों क्या हो जा सेम हो जा वही condition को equilibrium बोलते हैं फिर कहानी चला कि जो भेपर बन गया तो भेपर के दुवारा हम लोग को liquid के surface पर क्या लगा रहा है और वही pressure को क्या बोलते है बेपर प्रेसर बोलते हैं जब हम लोग को equilibrium हो जाता है बस कहानी खत्म हो गया इतना ही हम लोग को सिंपल इसका क्या है डिफनेशन है चलो इतना लिख लो उसके बाद इसका कुछ-कुछ factors की बात करेंगे कि अब देखो हम लोग को यहां पर पढ़ना है कि भेपर प्रेसर किन-किन factors पर क्या करता है डिपेंड करता है ठीक है तो यहां पर मेंली तीन वो factors देखेंगे जिसमें से सबसे पहले यहां पर देखेंगे temperature होता है दूसरा देखते हैं हम लोग वहां पर अभी नेचर वाला देखेंगे फिर देखते हैं boiling देखेंगे तो सबसे पहले देखते हैं कि क्या कहता है temperature temperature को घटाएंगे तब बढ़ाएंगे तब क्या होगा इंक्रीज करेगा इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि जो भेपर प्रेशर होगा वह temperature का कैसा परपोस्टनालिटी होगा डारेक्टली परपोस्टनालिटी होगा मतलब temperature को बढ़ाएंगे तो भेपर प्रेशर भी बढ़ेगा अब तुम लोग बोलेगा कि ऐसा कैसी हो रहा है तो सबसे पहले फिर से चलो यहां फिल करो ठीक है अब मान के चलो यहां पर जैसे हम लोग हीट देना स्टार्ट कर रहे हैं ठीक है हीट स्टार्ट कर रहें देना तो लोग बेपर प्रेशर को सिफ डिफाल के थे जितना यहां पर रेट से जा रहे है उतना हम लोग को नीचे भी जा रहा है लेकर जैसे हम लोग जब टेंपरेचर हम लोग बढ़ाएंगे तरह यह लगा यहां पर ज्यादा डिस्टरबेंस हो गया पर उन लोग के बीच में ज लगेगा तो इस तरह से देख रहे हैं कि अगर टेंपरेचर को बढ़ाते हैं तो भेपर ज्यादा बनेगा और भेपर ज्यादा बनेगा थो क्लॉष क्लैप्रों वो था तो यह क्लैसिस क्लाइशन दिया था एक्वेशन क्या है P is equal to A, A के power में minus delta H upon में R T, जहां में से P को क्या दिखाता है, vapor pressure को दिखा रहा है, A को क्या दिखा रहा है, constant है वो, और delta H क्या है, तुम्हारा enthalpy of vapor का है, अब यहां पे R क्या है, तुम्हारा gas constant है, और T क्या है, temperature है, तो वो एक equation दिया था, यही equation के माधियम से पता चलाता कि temperature और vapor pressure के क्या तरह हम लोगों relation देखने को मिल रहा है, तो इसी को हम लोग जब derivation को आगे जब हम लोग प्रूप करते हैं, log को यूज करके, तो वहां से हम लोग को equation आता है, ln P1 by P2 is equal to delta H नीचे R होगा, और यहां पर 1 by T2 minus 1 by T1 होता है, तो यह equation का हम लोग ज़्यादा अभी यूज नहीं करेंगे, इसका पुरा proof के साथ हम लोग को पुरा explanation जब आगे higher studies करते हैं, तो वहां पर हम लोग को जरूरत पढ़ता है, अब यहां पर जानना था कि आखर यह जो temperature और भेपर प्रेशर के बीच में रिलेशन आया तो कहां साया, तो तुम लोग को सिर्फ knowledge के लिए बता दिया कि यहां पर क्या है, closest clapron यह scientist था, जो हम लोग को क्या बताया था, रिलेशन बताया था, वेपर प्रेशर और temperature के बीच, कहां नहीं समझे माँ गया, अब यहां पर देखो, इसका बीच में हम लोग एक graph खिचेंगे, graph को समझना ठीक है, तो अब तुम लोग को एक चीज जानना पड़ेगा, अब देखो, इक बारे में तुम लोग जो मैट पड़ रहे हो, तो मैट में तुम्हें यह वाला तुम्हें दिखेगा, एक्सपोनेंसल इसको बोलते है, तो इसका अब लोगरीतम यह साब को जब भी पढ़ोगे, वहाँ पर यूज करोगे, वहाँ पर कल्कुलस में, तो वहाँ पर तुम लोग बहुत ज्यादा वहाँ पर यूज करने वाले हो, तो यहाँ पर जब-जब कोई भी एक्वेशन इवला आएगा, क्या चाहिए आएगा, यह इसका जब-जब गराब बनेगा, तो यह तो फिर तुम्हारा इस तरह से बनेगा, अगर इंक्रीज करेगा, जैसे हम लोग दो चीज देखते हैं, मान के चलो यहाँ पर एक्स और वाई के बीच में देखेंगे, इधर एक्स और वाई, तो उस तरह से जाएगा, यह तो यह तरह से बन गया, अगर उसी तरह से बनाते हैं, घटने वला था, इसका मतलब क्या समझ गया, अगर अभी एक ग्राफ हम लोग बनाएंगे, ग्राफ बनाने का मतलब है, देखो इधर, अभी एक ग्राफ बना रहे हैं, एक तरफ हम ले लेते हैं वेपर प्रेसर और एक तरफ ले लेते हैं टेंप्रेचर, यह दोनों के बीच में हमें ग्राफ बनाना है, अब ग्राफ बनाने जाओगे था हमें तो इतना पता चलिए कि टेंप्रेचर को और यहां से इतना हो जाएगा फिर यहां से तुम सहने जाओगे यहां यहां फिर इसपॉंट में था तो तो घो कर चैनल जयसे इस कॉण्ठेट केना बनाते लेकिन जब लोग अगया तुसी तुसासे लेकिन यहां पर जब इसका रीृत संदेखया है में यहां यह पर किया यूज हो गया एक्सपो और यूज ह pierwszy आगा तो इसी चलता है ऑरी जब जब लोग को ग्राफ में आएगा तो हम लोग यह तो करेगा तो बढाएंगे तो वी इंक्रीश अगर temperature घटाएंगे तो vapor pressure भी घटेगा तो जब हम लोग grab बनाएंगे तो हम लोग बढ़ते हुए तो देखाएंगे कि temperature को बढ़ाएंगे तो क्या होगा हम लोगो vapor pressure भी बढ़ेगा लेकिन उस समय जब हम लोग देखे यहां पर फिख स्वाम निटाल रहा है तो उस कंडिस्टान पर जब रहा है तो वहांस हमस्थ क्या करते हैं इस तरह से बढ़ाते हैं काल नीट समय मारा मतलब बढ़ तो रहा है लेकिन डियुरे दिरे बढ़ रहा है मतलब exponential बढ़ रहा है और यह state land और इसमें बहुत फर्क है देख रहा है यहां पर यहां पर लिखने के बाद लिख लिया उसी के नीचे लिखे यहां पर क्या करना इस ग्राप को महां पर दिखा देना सिर्फ उपर लिख देना ग्राप क्योंकि देखो ग्राप से कभी कभी questions आएगा या फिर इस concept कम लोग जीखे हुए रखेंगे तब में लोग को boiling point हो गया freezing point हो गया तो वह सब समयने में थोड़ा सा असानी होग क्या पर लिख लिना ग्राप और अराम से इसको क्या कर लिना समय लिना को पिम बनाऊगे तो इसको अस्ट्रेट नहीं बनाना हमेशा उसको कैसे बनाना कर बनाना ठीक है चलो इतना लिख लो उसके फिर आगे नेश्ट बात करते हैं का अब अब देशिक को सकीडंड जो backup पर टिइपेंड करता है वो क्या हैं इंटर भूलेल्कवल क्यूले litres अब इंटर मॉलक्यूलर पहरान का मतलब क्या होता है समय यहां पर मानके चलो कंटेनर जो बना रहा है उसमें जो प्रक था है यहां पर तुम्हारा लिक्विड रखा हुआ है अब देखो यहां पर तुम सब्सक्राइब करना कियुक्तर इन्टता है और यहां पर इद्धक्र लिक्विड हो जलेगा तुम्हें लहीं लग लग रहे हैं कि इन लोग का सब SUSP ऐसे यह इसी तरथ से बहुत सब्सक्राइबूरे घया इंट्रीक्विड होगे तो आपस चलो यह दोनौ मोलेक्यूल लिए ठीक है यह दोनों मोलेक्यूल के बीच में क्या है यहां पर एक फोर्स से जुड़ा हुआ है मतला आपस में एक बना कर रखा होगा अरे तभी तो वहां पर पानी में गिरा है तो वहां पर देखो मान के चलो इस तरह से तुम्हारा क्या है बॉंड बनाया क्या रहता है यह दोनों के बीच में आपस में क्या रहता मोलेक्यूल के बीच में जुड़ा हुआ रहता है एक फोर्स से अब उस फोर्स को हम लोग हीट दे करके क्या करते हैं तोड़ते हैं आईसा थोड़ी है कि रख देंगे कोई भी वाटर तो अपने आप पुरा गैस म बॉड़ जाएगा सो फुसिबल नहीं है तो वहाँ पर समझ माता था कि देते हैं तो उनलों के बीच में जो बॉंडिंग रहता है तुटता है जब यह दोनों आपस में फिरी नहीं होंगे तो उपर उड़ेंगे कैसे समझ मारा तो यहां कि अब ट्रॉटताइक तब लोका यहां यह कोई बदथा लिकविट बताओ कोई भी लिकविट का नेजर पर पर डिपेंड़ करता है वहां पर देखो कि हम बदे आइब आपक मान के चलना वलत अब दूसरा लेकवीड लिकविड लिए यह चीज ठीक है मान के चलत jouer यह liquid A है और यह liquid उम्हारा B है ठीक है अलगले liquid है है। अब मान के चलो इसका force हमलों को क्या है उसका force है क्या हिस्ते , क्या है लगा हुआ है कहने का मतलाग यह भी liquid हैं यह दोनो liquid के बीच में क्या लगा फोर्स लगाुआ हैं इन्टरेक्शन फोर्स इसके बीच में देखिए लगा है अब बाता इसका Daisy जो है वह इससे क्या है वह जहदा प्र massacre हुआ है और यह यापस में यह थुए अब तुम बताओ कि है और बी चल्दी बनेगा इसका बनेगा कि इसका बनेगा इसको तोड़ेगा तब वह बनेगा तो वही चीज यहां पर बोल रहा है यह intermolecular forces का मतलब समझ मां गया जो यहां पर molecules होता है वो एक दुसरे के आपस में क्या करते हैं एक फोर्स से जुड़े होगे रहते हैं उसी force को क्या बोलते हैं intermolecular forces बोलते हैं कहानी समझ मां गया अब यहां पर कैसे हम लोगो depend करेगा vapor pressure तो vapor pressure में समझ मां गया कि अगर intermole forces हम लोगों strong रहेगा तो vapor pressure क्या हो बनेगा कम बनेगा अगर हम लोगों intermolecular forces weak बनेगा तो हम लोगों क्या होगा vapor pressure ज्यादा बनेगा जैसे कि यहां पर देखो intermolecular forces हम लोगों क्या है ज्यादा है क्या है ज्यादा मतलब वहां पी जो फोर्स लगा होगा वह क्या है बहुत अस्ट्रॉंग होगा तो अगर अस्ट्रॉंग रहा वहां पी फोर्स तो escaping tendency, काहने का मतलब बाहर निकलने का tendency जो तुम्हारा water रहेगा तो water को वास्प में बदलना पड़ेगा, तो water से वास्प में बदलने में उसका tendency क्या होगा कम जाएगा, क्यों कम जाएगा, क्योंकि वहाँ पर intermolcular forces ज्या है, ज्यादा अगर वहां पर फोर्स तुम्हारा जादा लगेगा तो निकलने की टिंदनिशी क्या होगा अगर यह कम तो मतलब यह समझ गया है कि हम लोग बर प्रेसर के बात करें किया चशे बात करें uda वयपर प्रेसर को भी पीस देarent healthyर है तो बहिज स्ट्रॉंग बन रहा है उतना कं भी पर बन रहा है जितना यह कं बनेगा उतना उमिलोग यह जदा हो 가지 यहां उंमलत समझे के पर पर प्रेसर इस इसने पर पोरिस टूक इसका intermolecular force intermolecular forces for I am Ap se लिखेंगे ठीक है दिकत्तों नहां था लॗिकंट्व के इस समझ माय है और क्या समय माया कि अगर उन लोग के बीच में फोर्स जादा रहेगा तो वापर बेपर क्या बनेगा कम बनेगा किलियर है आता तो यह था तुम्हारा क्या चीज़ सकेंड पॉइंट था जो कि क्या था इंटरमोल्किलर फोर्स चलो इतना लिख लो उसके बाद तुम्हारा ब्वोइलिंग पॉइंट सुनिए लो उसकेंड लिखना है कया है सो देख 02 हम लोग थर्ड में यहां फर बॉइलिंग पॉइंट ≦ 20 प्रेसर है वो ब्पॉइंट पर बैस्रयू यह थे बानिंग पॉइंट क्या होता है सो समझो बॉय्लिंग पुइंट कुछ नहीं एक त तो उस समय का टेंप्रेचर को बोलते हैं boiling point जैसे कि इमान का चलो तुम लोग डेली जानता है अब तुम लोग से खुल अभी पुछेंगे ना कि बता वाटर का जो boiling point होगा वह कितना होता है बचपने से हम लोग क्या करके रखे हैं रट के रखे हुए इसका boiling point कितना होता है 100 अब यहां पर बताओ कि जो 100 डिग्री सेल्सियस बता रहा है यहां लोग क्या बोल रहें boiling point तो आभी कहिनों सोचने कि यहां पर कोसिस किया क्या कि बोलिंग बताता क्या है पुछ नहीं समझ माया था पहले तो अब समझो कि यहां पे वाटर है ठीक है अब वाटर है तो यह हम लोग को क्या होगा हीट यहां पर देना पड़ेगा तो हीट देंगे तब तक हम लोग हीट देंगे जब तक हम लोग को boil करना start कर दिया तो उस समय हम लोग temperature भी तो लग temperature कितना लगा था 100 degree Celsius लगा था तो वही टेंप्रेचर जो जितना टेंप्रेचर लगा इस पानी को हम लोग करने में तो वही टेंप्रेचर को क्या बोलते हैं boiling point बोलते हैं आप कहाने समझ माया तो यह बाकी अभी boiling point का ज्यादा हम concept देने वाले नहीं है इसका एक टॉपिक आएगा quality property जहां में हम लोग आएगा elevation in boiling point तो वहां पे इसका बहुत गहराई से समझाएंगे क्योंकि वहां से vapor pressure और boiling point के बीज में यह सिर्फ अभी सीख लो उसके बात इसका boiling point का concept होगा वो बाद में बताएंगे दो या तीन lectures के बाद बताएंगे तो अभी simple खली get जानो जो तुम्हारा vapor pressure होता होता है वह भी inversely पर नोता ऐकिसका boiling point का किसका होता हैー boiling point का कि अगर यह the boiling point ज्यादा है इसका मतलब वहां पर भेपर क्या हुआ होगा कम बना होगा अगर boiling point कम बनेगा तो उस समय वहां पर क्या रहेगा बेपर ज्यादा बनेगा चलो अभी फिलहाल सिर्फ इतना तुम याद करके रखनाइस को यह दोनों तब फिलो गया तना कि क्या होता है तुम्हारे टेंप्रेचर बढ़ाने से क्या होता है तुम्हारा यहां पर इंट्रमोल्किलर फोर्से से तो अभी सिर्फ इतना जान जाओ कि यह तो बोईलिंग पॉइंट है अगर बोईलिंग पॉइंट हम लोगों को ज्यादा आ गया जैसे कि मान के चलो एक जगह तुम्हारा बोईलिं सेल्सियस और एक जगह तुम्हें क्या मेल गया सौ डिग्री सेल्सियस अब बता कि किसमे पर ज्यादा मान के यहां पर वाटर में कोई भी लिक्विड लेते हैं ठीक है चलो कोई लिक्विड है जिसमें एक बार हम लोगों को कितना लगा एक सो सब्सक्राइश डिग्री और पॉइलिंग पॉइंट इसके लिए थोड़ा सा वेट करो क्योंकि अक्सर देखा गया है कि अभी एक बॉइलिंग पॉइंट को बता दिया जाता है तो बच्चा अच्छा तिरिके समझ नहीं पाता और बार बार मैंड में गलत चीज यहां पर लेकर करके चलता है तिसका ज दूसरा देखें इंटर मोल्किलर फोर्स देखें और तीसरा तुम क्या देखा बॉइलिंग पॉइंट देखा वाज तो तीन को देखें अब यहां पर कोईशन्स पढ़ हो पाहला क्या बोल रहा है सेलेक्ट दा कंपॉंड विद धा हायर भेपर प्रेसर कि इन मेसेजिसे अब यहां पर दो दो लिखा गया है अब यह दोनों मोलिक्यूल में बताना है कि किसके पास क्या है और बता है इह फिलेट ऑगर रिलेट भी करते था तो तीन कंडिशन पर देख सकते तहिंच temperature या πिर intermolecularifts या फिर boiling point अगर तुम्हें temperature का बात करता तो temperature टो लिग देता क्या टेम्पम्रेचisser लिखा उब हुआ है यहांने है तो इसके अनुसाल जवाब देना नहीं of boiling point क्या agric on value point से भुषाब देना है यह अभी तुम्हारे तोनों में किस तरह का पोर्स लगेगा सबसे पहले बता यह किस नेचर का है पोलर है कि नन पोलर है H2O एर H2S में देखेगा तो वो किस तरह का नेचर का तुम्हें दिखाई दे रहा पोलर नेचर कि नन पोलर नन पोलर मार्क हाईगा तुम लोग नन पोलर रे उसको बोलते थे जिसके पास कोई भी हम लोग को चार्ज डेवलप नहीं होता था जैसे हम तुम लोग को बताए हुए थे कि यहाँ पे H2 हो गया O2 हो गया या फिर तुम कुछ भी ले लो CL2 वेगरा ले लो तो यह सब क्या होते हैं नन पोलर होते है कैसे जैसे मान के चले हैं यहाँ पे और वही जैसे कि यहाँ पे देखो H2O का एक्जामपल H2O में देखता है इसका स्ट्रक्टर्स इस तरह से देखता है अरे देखता है न अब देखो यह दोनों के बीच में यहां लोग को बनता था डैपोल डैपोल बनता है क्योंकि जानता है पोलर में कैसा होता है होनों को निकलता अदर रहर को ही हम लोग क्या बोलते है इसका मतलब इसमें जो पौर्स लगेएगा वहम लों उब क्या लगेगा डैफल्ठ बैपोल डैफल Ri यहां पर शुकर कि यह थो पोलर है अब पोलर है तो इसमें भी कैसा हमदों लोगको फॉर्ट स अउप सब्पोर्ट से यहां पर भी डापोल डापोल रहेगा तो ब्रहेगों इस अब सब केमीकल को बनिंग मैं पड़ चुका हम ठीक है है योद के बारे में थोड़ा सा जानते थे अब देखो हैडरोजन बॉन्डिंग क्या होता है सब सक्राइब कि मतले करें कें जिए सब्सक्राइब था हाड्रोजन हाड्रोजन अगर दो more electronegative element के बीच में अगर आ जाता है तो वहाँ पे तुम्हारा क्या बनता है हाड्रोजन बनता है और कौन-कौन तुम्हारा more electronegative element है तो फोन होता है जिए होता है तो कहने को मतलब यहाँ पर इस तरह से इसका स्ट्रक्टर बनाओगे बनाओगे इस तरह से फिर तुम्हारा वाटर तभी और है ना तो अभी तुम्हें इसी तरह से क्या करोगे तुम बनाते चल जाओगे अभी देखो इस hydrogen के बारे में समझो यहां पर क्या हो जागा पार्षियल् पॉजिटिव यहां पर क्या हो जागा हाँ है पर क्या होज़ागा इस हैडरोजन के घाप है जा सब्सक्राइब конц इंट्रेक्शन था और पोजिटिव नेगेटिव पोजिटिव नेगेटिव से इंट्रेक्ट किया होगा तो वहां पर इसमें भी तो उसी तरह कर रहा था लेकिन यहां पर रहता या फिर फ्लॉरेंग रहता चाहिए उक्सीजन रहता आट यहाँ पर देख रहा है सलफर किसी तरख को बनाएगा नहीं तो वह कैसा ही सिर्प बनाएगा वहाँ पर यह एक को फोर से जुड़ा है यह कैसा रहता है दो-बो जो कि हम बताये थे कि hydrogen bonding सबसे अस्ट्रोंग बनता है तो इसका करने मतलब यह दोनों में बोलो तो कुन attraction किसके बीच में ज्यादा होगा है एच्टुओ के बीच में क्यों क्यों क्योंकि यहां पर hydrogen bonding मन रहा है तो यह दोनों आपस में कैसा जुड़ा होगा बहुत ही अस्ट्रोंग से जुड़ा होगा लेकिन यहां पर देख रहा है सिर्फ डैपल डैपल था तो यह बहुत ही वहां पर क्या होगा जुड़ा होगा अब यहां पर इतना तो पता चल गया कि इंटर्मोल्कुलर फोर्स किसका बात कर रहे हैं लोग इंटर्मोल्कुलर फोर्स तो यहां पर देखे हैं हम लोग को क्या हो गया ज्यादा हो गया किस से एच्ट्ट एसए इतना हम लोग को यहां पे क्लियर पता चल गया अब चल गिया कि ज्यादक वाटा कि यह यहां कि भूपस का ज्यादा बनेगा तो हम लोग को यहां यहां कि लिगना यहीं यह क्यों नफ्क प्रेसर इंवर्वर Сिरुव Всем रहेगा कि सब आखिर कहानी क्या चल रहा है यहां पर एक्स्प्लेशन कि हैं यह लिख लेना तो इतना लिखने के बाद यह वहला कम से कम लिख देना कि सकेंड वलन देखो इसमें क्या करता सेलेक्ट धग्पॉंट विद दा हायर फेपर प्रेसर इस रखा अब यहांपे तुम्हारे सामने फिर दो मोलीक्यूल है थेमकी सबसे सबसे पाले किस तरह का मोलीकूल तब ही देख Теперь और दोनों तरफ कहीं कहिन यहां पर चार्ज मोट्व हो जाएगा नहीं होगा हम नहीं होगा यह सब Só यहां पर देखो कुछ तky पॅ कोई यहां पर चार्ज और पर चार्ज ऑक आप अब इतना यह जवाब दे सकता है कि जुक्षे की देखो नॉन पोलर यहां पर चार्ज आ यहां पर रहेगा यहां पर फोर्स बने हैं ढों डापोल ऐन्ट को इंट्पल डापोल इंट्रेक्शंब डापल अब अगर यह पर इंट्रम ideia की बात करते हैं बॉल कि यहां करते में तो यह जो अलकेन दिया हुआ है इसके तुल नमें अब बता इंटर मुल्किलर फोर्स इसका ज्यादा तो बता भीपर प्रेशर किसका ज्यादा बनेगा उसका बनेगा तो इसका मतलब सही जबाब क्या हो जाएगा कहानी समझ चलो इतना लिख लो पिनेश सवाल देते हैं थेखो आप कोईसंस हम लोग को क्या है कोईसंस है विच फेक्टर डो नोट अफेक्ट दब्हेपर प्रेसर आप लिक्वीड एक इक्विलिवियम सबसे पड़े कोशनस को पड़ो अच्छा से क्या बोल रहा है वेपर प्रेसर को वैसा कॉंस आप फैक्टर्स है जो डिपेंड नहीं करता है या फिर उसको एफेक्ट नहीं करता है पहला में लिखा हुआ इंटर मोलकिलर फोर्स ऑप अट्राइक्शन कहने का मतलब आई एम एफ है और फिर यहां पर देखो दा वोल्यूम आफ लिक्वीड पर जेंड और थाड में तो इस पर टेन एंफ में ऊहलनों करता है एक तुदॉसरा देखे हैं लोग टेंपरेच्चर पर और तीसरा लोग क्या बेखे तो तीन प्रेटर्स पिर पहला था इंटर मोल्क पिर फोर्स एंपर क्या तंप्रेचर अर्था था बोली पॉल्यूम या फिर कभी भी तुम्हें सार्फेस लिकला रहेगा यहां को अगर surface of liquid में भी अगर बढ़ा दिया जा तो वेपर प्रेसर में किसी तरह का कोई changes देखने को नहीं मिलेगा जितना बनेगा उतना ही बनेगा तो हमेशा याद राखना है यही तिन वो प्रेशर पर करता है तो को नहीं कर रहा है वही चीज़ता कर रहा था कौन हम लोग को affect नहीं कर रहा है उसको select करना चलो इतना लिख लो है अब देखो हम लोग भी पर प्रेशर को पढ़ चुके हैं और वहाँ पर जैसे की गोल्स में भी लिखा गया था क्या लिखा फ्रेशर अ तो प्रेशर अब यहां पर सबसे पहले कहानि दमर्जों करता था अब यहां पर समझ में आना चुब हो चुपा अब यहां पर बात हुआ कि मानने चलो principle थीअ समय चेलो अभी यहां कि क्या था मिलोंको प्योर pressure बन रहा हूँ आफिर कितना बन रहा है तो हम लूब क्या करेंगा कोई इंस्ट्रूमेंट का यहां पे साहरे मेजरमेंट कर सकते हैं नाव रहाम से यह तो हमलों को प्रैक्टिक्ली चीज़ हो जाएगा इस्को दिमान का चलो वाटर है क्या है तुम्हारे पस वाटर अगर वाटर का भेपर प्रेसर बोलेंगे कि कितना होता है तो उसका प्रेपर प्रेसर कितना होता है ह오िए इतनातो समझ माई गया है तो अब देखweit इसनलों को तो याद कर लेंगे पता चल जाएगा अब पुब्लम तो हुआ तब जब हम लोग सब्सांस को क्या करने लगे क्या करने लगे हम कोई भी हम लहां पर सिर्फ को एड़ करेंगे सॉल्मेंक में तो यहां पर क्या होगा यहां पर फिर से भी फर प्रेशर वनेगा अरे पर सब्स्टांस बढत सब्सटंस पर सॉल्यूत-" Universalendem तो यहां तो इसका बन रहा है तो क्या तो बन रहा है तो अब एक कितना प्रेसर बन रहा है वी का कितना बन रहा है तो यहां से अमने को पता करना थोड़ा-थोड़ा क्या हो गया मुश्किल होने लगा जैसे कि फिर से बात करते हैं अगर यहां पर टोटल प्रेसर तुम मेजरमेंट करेगा जैसे यहां पर चार बने हो सकता है एक पांच बने अर ऐसा हो सकता है जिसे मानगे चलो को अच्छा बना लेते हैं तुम्हें से तुम्हें जो क्या मिक्स दोगे तो यहां पर वोगत को पता चल जागा कोई भी इंस्ट्रूमेंट के सहता से लेकिन यहां को पता करेंगे कि a का कितना बना है बीक का कितना बनाया तो पता चल पाएगा नहीं चल पाएगा अच्छल पाएगा कीस का मोल ने किसके यहां पर बात करेंगे प्रेसर किसका बीका तो यह किसका डार्क लिप्रपोस्टन हो जाएगा तो यह क्यों बताया था रॉल्ड लो ने बताया था तो वहां पर हम लोगों यह समझमाया कि कोई भी सोल्यूशन वेगरयर रहता है तो वहां पर हम लोगों ना एक शक्त है और नहीं बीकाव आस तो उसका कैल्कुलेट करेंगे कि एक कितना बना बीका कितना तोड़ी पता चलेगा एक इतना बना कितना बना को जरूरी कि दोनों को डिभाइड कर देगा जिसे माल के चलो वहां जाएगा तुम्हारा पता चलेगा टू एटियम प्रेसर कितना पता चला टूटल टू एटियम और तुम बोलेगा रहे तो तुम क्या बोलेगा आधा-धा कर दो दो तुम मिला रहे तो इसको द ईहां पर जयादा बनेगा नहीं बनेगा और वियुक्त लुख कीतना किसको क्या होगा वो तक फिक्स पता नहीं चलेगा तो वहीं सब के लिए सईन्टिस आये था रॉल्स और वो हम्हों दिया था हुसके नुसार हम लोग को और दूसरा हम लोग यूज करेंगे पार्सियल क्या यूज करेंगे यह दोनों कहने का मतलब पहले समझ जब जब प्योर का बात करेंगे प्योर करने का मतलब उसमें किसी तरह का प्योर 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 प्रेशर यहां पे समझ गया कि जो भेपर प्रेशर को डिनोट करेंगे वह लोग पी से दिखाएंगे किसे दिखाएंगे अब यहां पे अगर बात करो कि तुम्हारा इस तरह से लिखा हुआ रह गया और कभी तुम्हारा इस तरह से लिखा हुआ रह गया यह दोनों का मतलब अलग अलग हो जाता यह बताता है पीबी और पीए यह कहानी तब बताता है जब हम लोग कोई सॉल्यूसं में रहता है तब अगर मानके चुल लो ये solution बनाँ था क्या बनाँए? solution तो यहाँ पर A भी है और क्या है? B भी है तो यहाँ पर vapor pressure बनेगा और यहाँ जो vapor pressure हम लोग A का calculate करेंगे और B का calculate करेंगे ता उस में का pressure को हम लोग PB और Pya से दिखाएंगे और इस वहला प्रेसर को हम लोग क्या बोलेंगे पार्सियल भेपर प्रेसर बोलेंगे क्या बोलेंगे पार्सियल भेपर प्रेसर इसको हम लोग बोलते हैं पार्सियल भेपर प्रेसर और बी इसको बोलेंगे पार्सियल भेपर प्रेसर और यहां पर पी नोट ए और पी नोट बिए यहां पर क्या बोलेंगे प्यो miedo अधिया जब यहां पर लगा रहेगा अवा शुट्बॐ नमेल्डों वह खिया प्यों पॉऩईबर पुशेड़र है जब उसको अलग अलग कंटेynर में रखा गया होगा, तब, और उसमें किसी तरह को अध्य को favorites को आखेस, यह जो तुम्हारा सब्स्टान कंटेनर है इसमें। और सील्फ किया रखा गया, है पवेपर प्रेसर बना होगा तो उसी पूर बैटीर यहां पर तो और पारश समय उसको बहुत सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे तो तो इसको भी बोलेंगे पार्सेल यह लोग को क्या रहेगा यह जो हम लोगों क्या रहेगा यह जो हम लोगों क्या रहेगा और अभी जैसे बात कि हम लोगों क्या रहता है तो फीक्स रहता है तो फीक्स है भी यह था अभ्यस जी बात है को दे रखेगा कि उसका इतना भी पर-प्रेश्टार है जैसे वाटर कर नहीं भी दिएगा तो हम लोगों को याद रखना पढ़ेगा कुतना किसका होता है 760 mmHg दूसरा सबस्टान्स रहेगा, कोई दूसरा हम लोग को लिक्विट है तो उसका मेजरमेन करके मां पर दे देगा, मतलब योर फॉम में तो तुम्हें दिया हो रहेगा, अब दिकत क्या है, इसका, किसका दिकत है, इसका, पार्शियल वेपर प्रेसर, जो तुम्हारा था और उन्होंने बहुत ही असान तरीकों से सिर्फ हम लोग को क्या बताएं तो वह बताएं कि अगर किसी का भी partial vapor pressure तुम्हें निकालना है क्या बोला था अगर किसी का भी partial vapor pressure तुम्हें निकालना है तो जस्ट उसी का directly प्रफोर्शन हो जाता है किसका उसका मोलों फ्रैक्शन फ्रैक्शन होता है अगर किसी का पार्जल फ्रियसर निकाला है तो हुद ये किसको ऑखो है यहां पर बच्छपन से पढ़ते आ रहे हैं कि जब जब हम लोग को परपोस्टनालिटी बीच में आया तो यह हटता भी है और जब जब हटा है तब एगो क्या आता है तो इसमें जब पॉंस्टेंट आया तो देखो वो क्या बताया यहां पर जैसे यहां पर देखो पी नोट यहां प जैसे पर पोसटनालिटी हटे करते हां पर यहां पर जीज आएगा और वहां पर जरुको प्योहर में उसी का भेपर प्रेशर को लिया गया है कितना लिया गया उसी को प्योहर जो यहां पे लेंगे उस ही का प्योर फिएपर प्रेशरा और उसमें उसका मॉल een fraction जब भी question में देगा तो यह दोनों का value दिया रहेगा mole fraction तो तुम खुद निकालोगे रेकंसेंट्रेशन पढ़ा है ना वहां पर वेट वेगरा देदेगा वहां से क्या निकाल देना है mole fraction उन लोग को तो यहां पर पूछ नहीं पी यह और पलस में क्या करोगे बीवी जितना एक भी पर प्रेसर होगा क्या हो जागा तुम्हारा solution का भेपर प्रेसर हो जागा तो अब देखो यहां पर क्या करोगे इसको और expand करोगे एकस्पाइट कैसे करोगे yahlem पर देखो a कर बदल a कर बदल Cherry सकते हो यहां पर देखे खो तुम p8 ओर क्या लखो हो x a लिखे में पलस मैं p8 b का लिखोगे यहां पर लीकोगे x देखोगे और यहीं लिखा रहेगा पीएस लिखा रहेगा तब भी समझाना किसका बात करेंगे और भी यहां पे तुमारा हम लोग पहुंच जाएंगे लेटीव लोवरिंगी सिय्व करता है यह इसे किस्ट करने को मेजरमेंट करने के बात आया है अब तो मेजरमेंड करने गाए तो प्योर फॉर में थे हम लोगों पता रहता है लगी जैसे हम लोग सोलिशन बनाते तो वहां पे वहां पे वह पर प्रेसर निकालना थोड़ा सा मुझकिन हो जाता तो उसको सोलिशन करने के लिए एक हम लोग को सइंटिस्ट आया था जिसका नाम तो यहां से हम लोग क्या किये पी ये औरल पीव निकाल लिए फिर ऊसी तरह से टोटल भॉपर प्रेशर कर लिए तो हम दिर द्र करेंगे अगला विडियो में जो रहेगा उस में पूरा कंसेट को बात करेंगे वहां से बहुत सारा नुमेरीकल भी करेंगे किनी चैकण बोर्ड वेगारमे सारा कुछ पूछा उब रहता है तो कि लिए रहाता है आज क्या क्या पढ़े सारा कुछ दिमाग में है बाकि कल से हम लोग को यूज पर एगा देख रहे हैं यहां पर कंसंट्रेशन दीख रहा है तो यह सब थोड़ा सा रिवीजन कर ले ना क्योंकि कल का नुमेरिकल में यह सब लोको क काम करेगा तो चलो आज का वीडियो यहीं रहने देते हैं अगले वीडियो में अ झाल झाल